Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज हम बनाएंगे नवरात्रि स्पेशल सेकेंड डिश। एक हमने साबूदाने की खिचड़ी बनाई थी, वो भी यूनिक स्टाइल में बनाई थी, होपफुली आपको पसंद आई होगी। और आज भी हम एक यूनिक स्टाइल में बहुत ही टेस्टी स्वीट recipe बनाने वाले हैं। जब हम Navratri में काफ़ी डिशेस, काफ़ी सारी डिशेस बनाते हैं तो स्वीट recipe ज़रूर बनाते हैं, तो इसके बिना आपकी थाली अधूरी रहेगी। ज़रूर ट्राई करें। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक फ्राई पैन लिया है, इसमें एक चम्मच के करीब घी ऐड करेंगे और दो बॉइल्ड पोटैटो लिए हैं, इनको अच्छे से मैश कर लिया है। इसको फ्राई पैन में ऐड करेंगे और चलाते हुए इनको पिंक होने तक, जैसे ही ये भुंजने वाला जो कलर होता है वो आ जाएगा, तब तक हम इसे भूनेंगे। कोई भी बड़ा पीस लगे तो इस तरीके से स्पैचुला से इसको हम प्रेस करके उस मोटे पीस को हटा देंगे। अब इसमें हम वन फोर्थ ग्लास के करीब दूध ऐड करेंगे। यहाँ पे एक मेंबर के लिए हमने बनाया है। आप जितनी क्वांटिटी आलू की लें उसी हिसाब से आपको milk ऐड करना है। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग sugar ऐड करेंगे। अच्छे से इन तीनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। आलू को हमने पिंक कलर होने तक इसलिए भुना, यमी टेस्ट इसका आने वाला है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। यूनिक टेस्ट जो कहते हैं वो आने वाला है इसका। और इसको थोड़ा थिक होने तक इसको हम चलाते रहेंगे। जैसे ही ये थिक हो जाएगा गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमारी यमी टेस्टी aloo ki kheer बनके तैयार है। इस Navratri अपनी थाली में ज़रूर ऐड करें। इसको इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो डेफिनेटली टेस्ट एकदम यूनिक आने वाला है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें।
अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।